Hello students, welcome to Education Ka Adda channel. और आज हम देखेंगे क्लास टेंथ के reading B How The Little Kite Learned To Fly, इस पार्ट का क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज। तो आइए प्रारंभ करते हैं आज का यह वीडियो क्लास टेंथ का How The Little Kite Learned To Fly. First exercise है टिक द अप्रोप्रिएट आंसर, सही विकल्प पर सही विकल्प का चयन कीजिए, टिक कीजिए। First, the big kite flew away because, जो बड़ी पतंग थी वो क्यों उड़ी? He was kind, he wanted to encourage the little kite, he was clever, he was bold. He was kind, दयालु था। He wanted to encourage the little kite, छोटे पतंग को उत्साहित करना चाहता था, प्रोत्साहित करना चाहता था। He was clever, he was bold. So answer is he wanted to encourage the little kite. In the beginning of the little kite was inspired, not confident, thrilled, excited. Inspired, inspired प्रेरित, नॉट कॉन्फिडेंट आत्मविश्वास की कमी, आत्मविश्वास नहीं था, थ्रिल्ड उत्साहित था, एक्साइटेड रोमांचित था। तो आंसर क्या है? Not confident. The little kite succeeded because of the big kite, his effort, the wind, other kites. तो जो छोटी पतंग थी वो सफल क्यों हुई? बिग काइट बड़े पतंग की वजह से, हिज एफर्ट अपने प्रयास से, द विंड हवा के झोंकों से, अदर काइट्स दूसरी पतंग की वजह से। तो आंसर क्या है? हिज एफर्ट, अपने प्रयासों से जो है वह सफल हुई। आइए answer briefly the following questions, निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षेप में उत्तर लिखिए। तो आइए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? What was the little kite afraid of? छोटा पतंग जो था वो किससे डरता था? The little kite was afraid of flying high. जो छोटा पतंग था वह ऊंचा उड़ान भरने से डरता था। The little kite was afraid of flying high, ऊंची उड़ान भरने से डरता था।
Why did the little kite's paper stir? छोटी पतंग का पेपर क्यों हिलता था? स्टीर ने हिलना। The little kite's paper stirred because of its fear. छोटी पतंग का पेपर हिलता था। यहाँ पे डिड लगा है इसलिए स्टीर जो है वर्ब है तो सेकंड फॉर्म हो जाएगा stirred because of its fear. भय की वजह से, डर की वजह से जो है वो कांपता या हिलता था। How did the boys look like from the sky? आकाश से बच्चे कैसे दिखाई देते थे? The boys looked like small spots moving round from the sky. बच्चे कैसे दिखते थे? The boys looked like small spots, spots यानी धब्बों की तरह, moving round from the sky, घूमते हुए, धब्बे जो घूमते हैं इस प्रकार वो दिखाई देते थे, घूमते हुए धब्बों की तरह छोटे-छोटे बच्चे दिखाई देते थे। तो आंसर क्या लिखेंगे? The boys looked like small spots moving round from the sky. Pick out the words from the poem that tell us that the little kite was frightened. Put out the words, शब्दों को अलग कीजिए, from the poem, poem से, दैट जो टेल अस बताए हमको, that the little kite was frightened, जो छोटा पतंग था वो डरता था, भयभीत था। ये पोयम की कौन-कौन से पंक्ति, पंक्तियाँ हमको बताती हैं। तो those words are I never can do it, मैं कभी नहीं कर सकता। I am afraid I will fall, मैं गिर जाऊँगा, मुझे डर है। I know I shall fall if I try to fly, मैं जानता हूँ यदि मैं, अ, उड़ने की कोशिश करूँगा तो मैं गिर जाऊँगा। And trembling and shook himself, और, अ, कांपते और हिलाते हुए, फर्स्ट विर्लिंग एंड फ्राइटेंड, पहले चक्कर और भयभीत होते हुए। ये जो श-, अ, वर्ड्स आए हैं ये बताते हैं कि जो छोटा पतंग था वो भयभीत था। Those words are I never can do it, I am afraid I will fall, I shall, I know I shall fall if I try to fly, and trembling and shook himself, first whirling and frightened. तो ये जो पं-, ये जो वाक्य हैं वो बताते हैं कि जो छोटा पतंग था वो भयभीत था।
How did the little kite feel when it sailed up in the sky? जब छोटा पतंग ऊपर उड़ा तो उसको कैसा महसूस हुआ? सेल्ड, सेल यानी होता है आ, तैरना, उड़ना, नाव खेना भी होता है। तो यहाँ पर जो है पतंग है तो पतंग के संदर्भ में उड़ना है। तो how did the little kite feel, कैसा उसको महसूस हुआ when it sailed up in the sky, जब आकाश में उड़ा। तो when the little kite sailed in the sky its confidence raised and thrilled with pride. तो when the little kite sailed in the sky, जब यह जो है आकाश में उड़ा, इट्स कॉन्फिडेंस रेज्ड, कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास, रेज यानी होता है बढ़ना, आत्मविश्वास बढ़ा, एंड थ्रिल्ड विथ प्राइड, और अब गर्व से यह जो है भर गया। Who were the little kite's companion up in the sky, sky में, आकाश में छोटे पतंग के साथी कौन कौन थे? कंपेनियन यानी साथी। तो आंसर है the birds and clouds were the companions up in the sky. The birds and clouds were his companions up in the sky. Birds and clouds यानी पक्षियां और बादल जो है उसके साथी थे इन द स्काई, आकाश में। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन आंसर था। यदि इस वीडियो की सहायता से आपको क्वेश्चन आंसर याद करने में मदद मिल रही हो, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में भी लिखें। और जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल Education Ka Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको हमारे अगले वीडियोस मिलते रहेंगे। बेल आइकन को दबा लें और देखते रहें Education Ka Adda चैनल। धन्यवाद।